वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan Ji की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले एपिसोड में आपको याद होगा तो राजा भगीरथ ने किस प्रकार गंगा को स्वर्ग से पृथ्वी पर उतारा, उसकी चर्चा, उसकी कहानी हम देख रहे थे। आगे देखते हैं। वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, राजा भगीरथ की तरह समभाव की स्थिति में रहो। राजा भगीरथ की कहानी में हमने देखा था, उसने सब कुछ त्याग दिया, एक कपड़े के साथ विचरण कर रहा था, फिर उसको राजा बना दिया, फिर सम्राट बन गया वो, फिर भी उसकी मन की स्थिति बिल्कुल नहीं बदली। जब उसने तय किया, उसने ये सुना कि पूर्वजों को तृप्त करने के लिए गंगा के जल से तर्पण करना है, तो उसी समय उसने सब कुछ फिर से मंत्रियों को सौंपकर अपना राजपाट वह वन में चला गया और साधना तप करने लगा। तो आप हमने भी ये देखा कि राजा भगीरथ की मन की स्थिति कैसे थी। उसे कुछ प्राप्त हुआ तब भी, उसके पास कुछ नहीं था तभी भी। और शिखी ध्वज की तरह रहो जो सब कुछ छोड़ देने के बाद भी निस्पृह रहा। मैं तुम्हें शिखी ध्वज की कथा सुनाता हूं, ध्यान से सुनो। अब समभाव के बारे में बताते हुए शिखिध्वज की कथा सुना रहे। कौन है शिखिध्वज, उसके बारे में अभी हम देखते हैं। दो प्रेमी थे, उनमें परस्पर दिव्य प्रेम था। उन्होंने दोबारा जन्म लिया। राम ने पूछा, यह कैसे संभव हुआ कि पति पत्नी के रूप में एक युग में रहने वाली जोड़ी ने दूसरे युग में भी पति पत्नी के रूप में ही जन्म लिया? दो प्रेमियों में इतना अटूट प्रेम था, तो एक जन्म के बाद दोबारा वो जब पैदा हुए तो फिर से एक दूसरे के वह दिव्य प्रेम के लिए ही पैदा हुए कह सकते हैं, दूसरे जन्म में भी पति पत्नी बन के पैदा हुए। तो प्रभु रामचंद्र जी वही पूछ रहे थे, ये कैसे मुमकिन हुआ, एक युग में तो पति पत्नी थे, दूसरे युग में भी पति पत्नी बन गए। वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, संसार के क्रम की कुछ ऐसी सूक्ष्म प्रकृति है, कुछ वस्तुएं प्रचुर मात्रा में होती है और पुनः प्रचुर मात्रा में उत्पन्न होती है। यह संसार क्रम जो है उसकी कुछ ऐसी नियति है, सूक्ष्म प्रकृति है। जो प्रचुर मात्रा में ऑलरेडी उत्पन्न है वो दोबारा प्रचुर मात्रा में उत्पन्न, प्रचुर है ना, बहुत, प्लेंटी, बहुत सारा।
कुछ ऐसा ही है जो अभी जन्मी है तथा जिनका पहले जन्म नहीं हुआ था, और कुछ ऐसे भी है जो पहली बार जन्म हुआ है जिनका, इसके पहले उनका जन्म था नहीं, वो अब जन्मी है और पुनः जन्म नहीं लेंगी। और ऐसे भी कुछ है जो अभी जन्म है लेकिन इसके बाद उनका जन्म नहीं है। ये समुद्र के तल पर लहरों की तरह है, कुछ समान भी है कुछ असमान भी। समुद्र के लहरें कैसी है? कुछ एक जैसी लगती है ना, सिमिलर लगती है, कुछ बिल्कुल अलग-अलग, उस प्रकार। मालव राज्य के राजा का नाम शिखिध्वज था। मालव राज्य, वह श्रेष्ठ राजा था, वह सदाचारी और सद्गुणी था, साहसी और मिलनसार था। श्रेष्ठ राजा के लक्षण भी बताए, सदाचारी था, सद्गुणी था, मिलनसार था। अच्छा राजा होने के ये सारे लक्षण है, ये कहा है। तो अच्छा एक लीडर होने के लिए ये सारे लक्षण है, ये भी हमने समझना चाहिए। छोटी उम्र में ही उसके पिता का देहांत हो गया था। युवा होने पर भी उसने अपने योग्य मंत्रियों की सहायता से राज्य का शासन अच्छी तरह से चलाया। बचपन में ही पिता गुजर गए। जब युवा हुआ तो अच्छे मंत्री, उसको समझती कि जो अच्छे मंत्री है उनसे वह सलाह लेता रहा और उनकी मदद से उसने अपने राज्य का अच्छी तरीके से निर्वहन किया। वसंत ऋतु का पदार्पण हुआ था, चारों ओर वातावरण मादक था। ऐसे कहते हैं ना, वसंत ऋतु में जाड़ा जब समाप्त होने में है, वसंत ऋतु की शुरुआत होती है। आप देखना सारे पशु पक्षी वृक्ष लताएं सारे खिलते। वसंत ऋतु में जितने फूल हम देखते हैं, मुझे नहीं लगता और बाकी किसी ऋतु में उतने फूल हम देख सकते हैं। तो नेचुरली वह सृष्टि एक नया श्रृंगार करके आती है, ऐसे प्रतीत होता है नहीं। तो वसंत ऋतु का पदार्पण हुआ, चारों ओर वातावरण मादक था। युवा राजा ने जीवन संगिनी का स्वप्न संजोया। राजा युवा था तो उसने ऐसे सोचा कि अभी शादी कर लेनी चाहिए। जीवन संगिनी, हाँ, कि जीवन भर जो मेरा संग करे ऐसे किसी का भी साथ चाहिए। दिन रात उसका मन प्रेयसी के लिए लयायित रहने लगा। चतुर मंत्रियों ने राजा की दशा को भापा। वे सौराष्ट्र में गए और वहां की राजकुमारी का हाथ राजा के लिए मांगा। मंत्री जो चतुर थे उन्होंने राजा को पहले भी हेल्प की थी राज्य को संभालने में, तो वो समझ गए कि राजा की मन की स्थिति क्या है। तो फिर वह सौराष्ट्र चले गए और वहाँ की राजकुमारी थी कोई, उसका हाथ उन्होंने अपने राजा के लिए मांग लिया। शीघ्र ही राजा का विवाह राजकुमारी चुड़ाला से संपन्न हुआ।
राजकुमारी चुड़ाला से वह विवाह उसका हो गया। उन दोनों में अत्यधिक प्यार था। वे दो शरीर और एक जान थे। उनकी अनेक रुचियां भी समान थी और वे दोनों आनंद काननों में क्रीड़ाएं भी करते थे। दोनों में अत्यधिक प्यार था। जब शादी हो गई तो वह स्नेह, वह प्रेम बहुत ज़्यादा था। दोनों में काफ़ी सारी रुचि भी एक जैसी थी, है ना। वो अ, अनेक रुचियां में और दोनों आनंद कानूनों में क्रीड़ाएं करते थे। दोनों आनंद के साथ विहार करते थे, क्रीड़ाएं करते थे। राजा अपनी प्रेयसी पर अपने प्रेम की वर्षा उस प्रकार करता था जिस प्रकार सूर्य अपनी किरणों से कमल को खिला देता है। वह प्रेम इतना करता रहता था। एक उपमा दी है सुंदर, सूरज की किरणें आती है तो आपने देखा होगा फूल, कमल का फूल खिल जाता है। ऐसे कहते हैं कि वह किरणें वो कमल के फूल को खिलाने के लिए ही आती है। उसी प्रकार राजा अपनी रानी पर प्रेम का वर्षा करता था। वे ज्ञान के विविध विषयों पर परस्पर चर्चा भी करते थे। ऐसे नहीं, उनका ज्ञान में भी बहुत रुचि था दोनों का, तो ज्ञान के विविध विषयों पर वह चर्चा करते थे। इस प्रकार ज्ञान की अनेक शाखाओं के वे अच्छे जानकार भी थे। तो ज्ञान के अलग-अलग जो, अ, शाखाएं हैं उसके प्रति उनको बहुत अच्छी जानकारी थी। दोनों चर्चा करते थे। दोनों अपने-अपने तेज के साथ एक दूसरे के हृदय में बसते थे। ऐसे लगता था कि भगवान विष्णु और उनकी प्रेयसी ने इस धरती पर कुछ महत्वपूर्ण कार्यों को संपादन करने के लिए पुनर्जन्म लिया है। साक्षात उपमा विष्णु और लक्ष्मी जी की, कि ऐसे लगता है कि विष्णु जी उनकी प्रेयसी के साथ, पत्नी के साथ दोबारा इस रूप में आ गए, कुछ कार्य शायद संपन्न उनको करने होंगे। तो यहाँ पे ना आप आगे जाके देखोगे राजा और रानी चुड़ाला की एक बहुत ही सुंदर यह कहानी है जिसमें बहुत गूढ़ तत्व ज्ञान को भी हमें सुनने को मिलेगा। तो आज के इस एपिसोड में हम यहीं पर रुकते हैं और अगले एपिसोड में देखते हैं कि इस कहानी में आगे क्या होता है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।